कि मैं बात कुरने वाला हूं किस बिजनेस टॉपिक का नाम बतादू वो बिजनेस टॉपिक का नाम है एक्टिव और पैसिव इंकम, बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको इस इंकम के बारे में पता नहीं होगा, जिसे की तुनिया में कितने तरह के इंकम होते हैं और किस तरह के इंकम से लोग बड़े आदमी बनते हैं, किस तरह के इंकम से लोग पता नहीं है तो आज वोगों पता नहीं होगा इस में समझाने की कोसिज करूँगा, तो आप क्या करेंग ग दोप और इसको आप लिख सकते हैं और इसको अपनी लीफ पे, जिन्दगी पे इंप्लिमेंट कर सकते हैं, ठीक है? तौ आज का जो मेरे टॉपिक है, दूजरे सेसिन का बिजनेस बीनिक सेसिन का वुस्ट टॉपिक का नाम है, एक्टिव इंकम और पैसिए इनकम, दुनिया में इं कारे में हम अलगलते हैं संधाने के प possibilities करें के ठीक है तो पहला जो है हमारा कि यह आता है कि हम लोग काम तो करते हैं काम क्यों करते हैं कि यह सांदार जिंदगी जीने के घंट गारी खल ऊफ दियुक्त पैसे कमाते हैं फशे न स करते हैं दो यह लेकिन इसमें क्या होता है कुछ लोगी अमीर बन पाते हैं मेरा जो स्लाइट है वो आप सभी को सो हो रहा है आपको ये कमेंट करके बता सकते हैं कि नहीं हो रहा है तो फिर प्रोब्लम भी आ जाएगा आप लोग को नहीं दिखेगा था हम बोलते रह जाएंगे बात वह जाएंगे जाएंगे सब्सक्राइब करेंगे जाएंगे जाएंगे बनते हैं तो लोगी अमीर बनते हैं उनको पता नहीं होता है कि तरक इंकम से लोग बड़े आद्वी बनते हैं किस तरह के इंकम से लोग अमीर बनते हैं उनको पता नहीं है बहुत सारे लोगों को यह पता नहीं है किस तरह के इंकम से लोग बड़ा बनते हैं तो उनको में इस डिफ्रेंस से बताने वाला हूं कि कैसे इंकम करके आप अपने सपने को पूरा कर सकते हैं ज़िर्द पैसे सकते हैं और कि क्या क्या करना फे अगरा घर किटना पाइसा कमाथ तो इस तरह के लोग करते हैं 25 लोग कर रहे हैं 90 घर विंकम को कर रहे हैं लेकिन पेसिए इंकु मों क्या है पैसिव इंकम में एक्टिवली इंवर्ब नहीं होना पड़ता है, एक्टिवली काम नहीं करना पड़ता है, इस इंकम को कहते हैं, जिसमें हमेशा काम करने में जरूरत नहीं है, उसको बोलते हैं पैसिव इंकम, इसमें आप एक बार काम कर दिये और बार बार आपको हमेशा पारिश से आते रहेंगे उसको बोलते हैं पैसे बिन्कूम कर रहे हैं इसलिए दस परसेंट लोग ही अमीर है बाकी के 90 पर संट लोग गरीब है儿 middle class के लोग है active income के अदारन इस साइड में देख सकते हैं आप लेप साइड में active income के अदारन पाउन कौन कौन से है जोब हो गया, तब से पहला उधारन जोब, दुसरा रोजगार, जोब मेंस जोइनिंग अदर बिजनेस, जोब करते हैं कोई लोग तो यह जानते होंगे कि जोब में जब तक हम नहीं जाएंगे, वहां जब तक आठ से तस गूंटे हम टाइम नहीं देंगे, तब तक आपको एक दिन भी वहां हमीश कर जाएंगे, छुट्टी ले लेंगे, तो उस दिन का आपको पैसा नहीं मिलेगा, जिस दिन आप बिमार पढ़ जाएंगे, घर पे रह जाएंगे, उस दिन का पैसा आपको नहीं मिलेगा, तो यह नोकरी का हार है, ठीक, नोकरी करेंगे, तो नोक कर दिया आप एक बार बना दी तो हमेशा यहां से आपको पैसे आते रहेंगे गेस एजनसी हो गया फ्रेंचाइजी बिजनस हो गया हाउस रेंट पर लगा दिये वह सब हो गया इसे लिए उनके बुक को हमेशा के लिए लोग पढ़ते रहेंगे जितना लोग बढ़ते रहेंगे बढ़ते रहेंगे अधिक grandson को का मेशा सिव करना पड़ेगा कि हषारा अगर कास्कोल है यह है यह कुछ पर सबसे भड़ा अग्पना चपर होगा इस पर्सक्राइब के पीक स्थापना हुए है। अपने टावर को खड़ा करने में 7-8 साल लगा, 7-8 साल तक ये क्या किये, सिर्फ महनत किये, टावर को खड़ा करने में 8 साल तक कमपनी का टावर खड़ा करने में महनत किये, फिर 2016 में क्या कि एक साल पूरा डाटा फ्री कर दिये, तबसे बड़ा उदारन दे रहा हूं पैसि अपने जो यह मेहनत किया है इसका लट लगवाना था लोगों को ठीक है पुरी हमारे भारत में पुर लगवाना था तो 2016 में नहीं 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 था नहीं साल तक जियों को कोई इंकम नहीं था नहीं साल तक जियों को कोई इंकम नहीं था आठ साल तक टावर खड़ा करने में लगा एक साल पुरा फ्री कर दिया कोई इंकम नहीं था बस इंकम जा रहा था इनके पास से पैसे जा रहे थे मेहनत कर रहे थे पैसे जा रहे थे लेकिन इंकम इनको कोई नहीं था यह पैचाय और फेस्बूक वाटसप, केम, यूटूब राद पर जाकर अपनी नीद को खराब कर रहे हैं प्लस में पैसे को बरबाद कर रहे हैं और हम लोग Facebook, WhatsApp, Twitter चला रहे हैं और जियो का मालिक अभी सो रहा है तो इन्होंने क्या किया इन्होंने एक सिस्टम खड़ा कर दिया जिस सिस्टम को हम लोग यूज कर रहे हैं और वही सिस्टम आज जियो के मालिक को पैसा दे रहा है इनको यह पता था चूचर की आने वाला समय में मैं कितना आपना बड़ा नेटवर्ग बना सकता हूं मुझे हमेशा जनरेशन तो जनरेशन कैसे पैसा आ सकता है जब तक जीऊ चलता रहेगा तब तक इनको पैसा आते रहेगा इसमें आपको इसे एक्टिव इंकम कि आपको पैसा आते रहेगा तो आप करेंगे तो पैसा आएगा और नहीं करेंगे तो पैसा नहीं आएगए तक पैसिव नहीं सब्सक्र órग क्या है इस में पैसा के लिए लोग काम करते हैं पैसी एंकम इन के लिए सस्टम काम करता है पैसिव इनकम लिए टीक यहां आपको मैं करना पड़ेगा पले कि पास सहन के पास इस बेक्ति के पास कितना 24 hours Pal Karni QTX करना लेकिन धेंग मैं 24 घंटा से ज्दात एक आदमी काम नहीं और इसमीं ये इगर बात के प्याद है तो यहां आपको कुद काम करना है यहां आपके लिए कोई दूसरा काम करेंगी नमार चिक्ए है आप और टीम पासा आप काम करेंगे, आप अपने टीम के साथ काम करेंगा, आपका टीम काम करेंगा, आपका टीम काम करके आपको पैसा देगा, यहाँ टाइम का कोई लिमित नहीं है, यहाँ आप अनन्थ काम कर सकते हैं, यहाँ आपके पास लाग को करोड़ों घंटा मिल सकता है पैसिव इंकम लेकिन अक्टिव इंकम में यहां सं मंसुख सेक्टीन में होगता है अगजां हपंद टाटा का लेते हैं तेह कर दो किあ특तर तो उनके जुव कमपनी में है उनके कंपनी में regression 2005 5 तो उनके लिए काम कितना होगा? 8000 गंटा काम होगा. तो सुचीए, कोई एक इंसान अकेला काम करेगा, तो 24 गंटा मैक्सिमुम उसके पास है, 24 गंटा तो काम नहीं कर सकता है, चुकि शोना भी है, और भी काम है, तो 24 गंटा का उदाहर ले लिया मैंने, चोभीत घंटा से ज्यादा वो काम नहीं कर सकता है लेकिन इधर की बात करें पैसिव इंकम की तो आठ घंटा एक आदमी काम करेगा एक हजार आदमी काम करेगा तो आठ भबान गटा हुआ ठा나टा के लिए कितना काम हुआ है इसके बारे मैं समझ द्यक्तिक अंकम को लुख्यों कि जोब करते हैं उसके बारी इसके अलॉफ इक्स पैसा पैसान पयसान जिसमें क्या होता है नुकसान क्या no work no income पैसा नी आएदा यहां से अमीर बनना असंभव है active income means actively कामगर के अकेले कामगर जिन्दगी में फिर यह समझते हैं। फिर δあれ हम व मÈकिलग नि कुणते है इसको समझते हैं फिर इक्टिके मटम् JUL चुनते चुटत यह अब 20 गरीं जे childhood income. अब पैसिविनकम के फाइदे चैसे । पारिवारिक जोटी के도 बहुंत。 अब क्या करने में अपना डियोग के परसानी क्या अडिकते क्या is उसको म्हां समझते हम जहां समय लगेगा टेविद करने के लिए मिसाइड Vital पनानी अब कमपनी ही वो अब एपना ठावर खड़ा किया उसके समय लगा न साथ साल लगा आठ साल लगा उपना समय लगा नौसको तो यहाँ पर क्या होगा समय लगेगा पैसे में इनको इसनरेट करने के लिए अलग हटकर सोचना पड़ेगा आपके दिमाग की धक्कन को खुलना पड़ेगा अलग कुछ एक्स्ट्रा औरिनरी बनना पड़ेगा ठीक है इंकम को जनरेट कर सकते हैं तो 90% लोग क्या करेंगे सवाल यह आता है कि क्या पैसिव इंकम को जनरेट करने के लिए आपके पास तेज़ दिमाग है जब करोड़ों या अरवों का पुंजी है तो 90% लोगों का जवाब आता है नहीं उसके पास इतना सारा पैसा नहीं है जिसकी वो पैसिव इंकम को जनरेट कर सके तो हम लोग 90% क्या करेंगे करने के लिए इतना सारा रिस्क लेना पड़ेगा इतना सारा पुंजी लगाना पड़ेगा क्या आपके पास है पैसे इंकम जनरेट करने का जिसे मैंने बता है जियो का जो मालिक है वो कितना पैसा लगाया कितना मेहनत किया कितना दिमाग लगाया तब ही जाके वो एक पैसे इंकम जनरेट कर पाया तो उस तरह का दिमाग है आपके पास या फिर कोई कोई आप बिजनस करना चाहते हैं और आपके पास तेज दिमाग और करोड़ों की पुंजी नहीं है तो आपके पास दुनिया का एक लोदा विकल्ब है वो है ह touring business multi-level marketing नेट्वरक marketing कि अचो यह आपके पास बहुत ही बड़ा औस्छर है बहुत ही बड़ा मौका है यह क sus Francisco तो बजाए तालीक के लिए जोर से दोस्तों तो तो एक मात्रा आपके पास यह आप्षन है डायक्ट शेलिंग बिजनस इसमें क्या है इसमें आपको ना तू तेज दिमाग की ज़ुरत है डायक्ट शेलिंग बिजनस करने के लिए सिस्टम खड़ा करने के लिए अक्टिवली इसमें क्या करना होगा सिर्फ और सिर्फ दो से तीन साल काम करना पड़ेगा इसमें पैसा नहीं बल्के सिस्टम काम करता है इसमें पैसा नहीं बल्के सिस्टम काम करता है चुक्कि पहले ही हम लोगों ने जाना है कि पैसे इंकम में सिस्टम काम करता है तो फिजिकली उपस्तितर रहने की ज़रूरत नहीं है जहां आपके लिए आपका टीम काम करता है टीम वर्क करने वाले लोग हमेसा अमीर बनते हैं और अकेले काम करने वाले लोग कभी अमीर नहीं बन पाते हैं लाइक में यह अपितियास उठा के देख लिए जोस्तो जितने भी बड़ी लोग है सब के पास एक अच्छा कासा टीम है विदाउट टीम कोई बड़ा आदमी नहीं बन सकता दोस्तों जैसे कि एकजामपल है, अगर टाइम तो नहीं तस हजार आदमे की तीम अगर आपके पास है, पूरा का पूरा कितना घंटा काम हुआ पचास घंटा काम हुआ इसका मतलब अनंत इंकम आपको आता है इसमें इंकम की कोई लिमिट नहीं होती है इसमें क्या मिलेगा आर्थिक आजादी, वर्म्रम्राइवारे जिए अच़त आपके में दश्ट्राइब यॆि झार फ्रादों पील्टे लिए वह घ्र, वेगयों। आ है यह है घंकर फंटा स्यार्ट निए अठ्यासय को हएक दोस्तों युडिला कि दोस्तों अब हम बात करेंगे फ़ोड़ा साइस में कि इतना जो हमने बताया तो टॉपिक पर हमने बात किया पहले स्क्राइट को अटा जेता हूं अग्यू दोस्तों तो आज हमने बात किया कि पहला सेशन और दूसरा सेशन दूनों टॉपिक पर हमने बात किया पहले पर मैंने प्रोड़क्ट पर बात किया और दूसरे पर मैंने बिजनेस के बारे में समझाने का प्रियास किया तो ये लोगों को पता नहीं होता था